मेरे प्यारे दोस्तों, आज करगिल का विजय दिवस मनाया जा रहा है। गलत मंसूबे वाले मुशर्रफ की जुर्रत करने की, साहस करने को हमने चुनौती दिया था। हमारे वीर जवान दिल मांगे मोर की जज्बा दिखाते हुए धूल चटा दिए थे हमने। ये पाकिस्तानी बहन और भाई पहले हिंदुस्तानी हुआ करते थे, लेकिन कुछ गद्दारों की बदनीयती से जिन्ना ने हमारे देश को दो भागों में बांट दिया, बाद में तीन भाग में बंट गए। बन गया भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश। ये सारे घटनाएँ इसीलिए हुई कि हमारे देश में ही गद्दारों की संख्या तरक्की पर थी। इसे हमें सीख लेनी चाहिए। हम जितने भी भारतीय हैं, हम सबों का उत्तरदायित्व है कि देश की रक्षा के लिए, सुरक्षा के लिए, देश के प्रति हमारी प्रतिबद्धता को दोहराते हुए हम अपने एकता में, अखंडता में गौरवान्वित महसूस करें और हम एकजुट के रहें। देश है तो हमें, ये ज़मीन है तो हमें, जीते जी तो देश हमें हवा, पानी, हर सुविधा देती ही है, लेकिन मरने के बाद भी ये हमारा नास्तिक शरीर इसी भारत माता की भूमि विलीन हो जाता है। इसीलिए हमारा उत्तरदायित्व है कि हमारी प्राथमिकता हमारे देश के प्रति है। हम अपने देश के प्रति सुभाष बोस, भगत सिंह, CHANDRESHEKHAR AAJAD और अनेक ऐसे सूरमाओं की तरह अब्दुल हमीद, जिन्होंने देश के लिए सब कुछ कुर्बान कर दिया। अब दूसरा अध्याय पर बात कर रहा हूँ। हमारे कुछ एमपीज़ होते हैं जिनका कि चुनाव होता है। हमारी जनता तो इतनी नादान है कि पैर के धूल लेने के लिए आपने सुना होगा भगदड़ मच गया और वहाँ सैकड़ों की संख्या में लोग दम घुट के मर गए। ये मूर्ख को क्या पता कि कौन सही है और कौन नकली है। जो इसे कुछ बिजली फ्री दे देगा, पानी फ्री दे देगा, इसको गुमराह करेगा, ये मूर्ख जनता उसको वोट दे देगी और वो गद्दार देश का दुश्मन पहुंच जाएगा पार्लियामेंट में। ये पार्लियामेंट जो है हमारा, upper house and lower house, वो देखिए क्या है, अखाड़ा बन गया है। देश की जनता का ख्याल नहीं है, लेकिन कुछ मुद्दों को उठा के वो देश को बर्बाद कर देने की साजिश रचता है। क्या आप देखा है कि पार्लियामेंट में सही मामलों पर डिबेट होता हो, वॉकआउट करता है, तख्तियाँ दिखाता है, देश के विरोध में नारे लगाता है। अभी अभी चीनी को सुना होगा अपने पार्लियामेंट में।
वो जो देश के तोड़ने वाले खनस, खलिस्तानी है जिसने कि पुलिस स्टेशन पर कब्जा कर लिया था, उसका जय जयकार मना रहा है। उसी खलिस्तानी ने मेरी माता, देश की एक बहुत ही साहसिक और महान श्रीमती इंदिरा गांधी की हत्या कर दिया था। इनकी कोई ज़मीर नहीं, कोई इज़्ज़त नहीं, कोई जज्बा नहीं। किस तरह से हमारे देश के नागरिकों को गुमराह करें और देश की प्रगति में बाधा डालें। हमारे देश में जितने विकास हो रहे हैं उस पर इनका ध्यान नहीं जाता है। अगर देश में कुछ कमियाँ हैं तो इन गद्दारों से पूछो कि उन्नीस सैंतालीस में जब अंग्रेज़ों ने सुभाष बोस के डर से भारत को छोड़ के भाग गया और तुमने कहा गांधी और नेहरू ने आज़ादी दिलाई, शर्म करो। अंग्रेज़ की कमर टूट गई थी सुभाष बोस के हुंकार से। अंग्रेज़ छोड़ के भाग गया हमारे देश को। और ये गद्दार बोलते हैं कि ये राष्ट्र नहीं है, यूनियन ऑफ़ स्टेट्स है, राज्यों का समूह है। शर्म कर गद्दार, शर्म कर, तमीज से बात कर। ये राष्ट्र है, ये भारत एक राष्ट्र है, ये तुम्हारा भी है, सबों का है, हर जाति का है, धर्म का है, मज़हब का है। क्योंकि जितने भी हिंदुस्तान में रहता है वो सब हिंदुस्तानी ही था। कुछ लोग धर्म परिवर्तन कर लिए, लेकिन कुछ लोग शहीद हो गए, धर्म परिवर्तन नहीं किए। इतिहास के पन्नों को उलट के देख, हमारे सिखों की शहादत को देख, उबलते हुए तेल में तर दिया गया, उनके शरीर के दो टुकड़े कर दिए गए, उनके बच्चों को उनके सामने दीवारों में चुन दिया गया। औरंगज़ेब की गद्दारी के सामने वो शहीद हो गए, लेकिन जो कमज़ोर दिल वाले थे वो किसी धर्म को अपना लिया। इन सबों को अगर सही शिक्षा दी जाए, इनको सही देशभक्ति सिखाया जाए तो वो मेरी तरह दहाड़ेंगे। ज़्यादा मैं नहीं बोलना चाहता क्योंकि मुझको दुश्मनी उनसे हो जाएगी और मेरे पीछे पड़ जाएँगे। लेकिन मैं यही कहता हूँ, याद रख, अगर तुम फिर से गद्दारी करोगे, देश के दुश्मनों के साथ हाथ मिलाओगे, तो फिर से शहीद BHAGATSINGH पैदा होंगे, फिर से सुभाष बोस पैदा होंगे। सभी इस तरह के नेता नहीं होंगे कि केवल जय जयकार करेगा अपने संविधान का, अपने देश का। मुंह तोड़ जवाब दिए जाएँगे, देश हित में जो होगा वो कर्म किए जाएँगे। अगर देख रहे हो सामने में ये जंगल झाड़ देख रहे हो ना, इसीलिए है कि ये गद्दार जंगल हमारे उपजाऊ ज़मीन को जंगली बना देता है। इसीलिए अगर हमारे देश की प्रगति में ये गद्दार लोग वंशवादी, जातिवादी, धर्मवादी, नफरतवादी करके जलाएँगे तो फिर से पैदा होगा फिर से पैदा होगा। मैं सबका नाम नहीं लेना चाहता हूँ, सब फिर से पैदा होगा। सुभाष बोस, भगत सिंह, CHANDRESHEKHAR AAJAD, लाल बाल पाल। हमारी जिंदगी रहे न रहे, हम कारगिल महावीरों की तरह अपने जीवन को कुर्बान कर देंगे। हमारे देश के खिलाफ बाहरी शक्ति या अंतर आंतरिक शक्ति जो भी उठेगी उसका सफाया करना ही पड़ेगा, क्योंकि वो तो एक नकाबपोश राजनीति दल हो या उसके नेता हो, उसका मन तो काला है, सत्ता का लोभी है, क्योंकि वो नरपिशाच ने सत्ता का खून पी के उसका चस्का लगा हुआ है। मैं किसी की बात नहीं करता, हम ऐसे हमारे देश के नेताओं की बात करता हूं जो खुद के लिए नहीं, देशवासियों के लिए जिए, भारत माता के लिए जिए, और जीने के राह पर चलते हुए मरना भी हो तो BHAGATSINGH की तरह शहीद होने को तैयार रहे। दिल मांगे मोर की तरह हमारे जो वीर जवान कारगिल युद्ध में शहीद हो गए थे, उनकी भावना से प्रेरित हो। अपने देश के सेनाओं का आभारी हूं। दिन रात शहादत पाते रहते हैं। जम्मू कश्मीर में उन्होंने शहादत दी। हर समय वो देश के लिए अपने जानों की बलिवेदी पर चढ़ जाते हैं, और ये गद्दार उनका भी शिकायत करता है, हमारे शहीदों पर उंगली उठाता है। क्यों नहीं जागता है सोया हुआ शेर? क्यों नहीं कोई ऐसा शेर होता है कि इन पॉलिटिकल राजनेताओं पर लगाम लगाए, इनको इनका सही सही जगह दिखा जाए। लड़ते हैं हमारे सेना नाम हवलदार का, मरते हैं वो हमारे देश के लिए, और सत्ता भोग ये लोग करते हैं। जागो जागो हमारे हिंदुस्तान के शेर, फिर से कोई सुभाष बोस हो, फिर से कोई BHAGATSINGH हो, फिर से कोई CHANDRESHEKHAR AAJAD हो, और इन गद्दारों को नहीं जरूरत है इस देश में रहने का। यहाँ वही रहा है जो देशवासियों के लिए, देश की सेवा में अपने जीवन के अंतिम क्षण तक निस्वार्थ भाव से कुर्बानी देने को भी तैयार रहो। मेरा नाम है पंडित फकीर योगी VIRENDRA योगी। मैं पंडित हूँ क्योंकि मेरे देश से प्यार करता हूँ, देशवासियों से प्यार करता हूँ। और मेरे दिमाग में न कोई जाति है, न धर्म है, न मजहब है, यहाँ केवल भारत के नागरिक है। ये गद्दार हमारे देश को जाति के नाम पर, धर्म के नाम पर, मजहब के नाम पर बांटता है और उसी लिए वोट जीत के पहुंच जाता है। इसकी बातें तो सुनो पार्लियामेंट में, क्या कोई तमीज है? क्या कोई ज्ञान है? क्या कोई देशभक्ति है? अगर भक्ति है तो सत्ता भक्ति है। शर्म कर बेशर्मो और जागो मेरे शेर। इन गद्दारों को सही सबक सिखाने का समय आ गया है।
मैं अपने शब्दों को, वाणी को विराम देता हूँ, श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ अपने सूरवीर पराक्रमी उन शहीदों से जिन्होंने कारगिल युद्ध में विपरीत परिस्थितियों में मुशर्रफ को तमाचा मारा था, उस गद्दार को सही सबक सिखाया था। धन्यवाद।